हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel NirogToday में। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही कमाल के और बहुत ही उपयोगी औषधि पौधा है। प्लीज़ वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी। यह अपामार्ग का पौधा है। यह बहुत साधारण पौधा है जो आपको बरसात में सड़क के आसपास, रोड के किनारे, खाली जगह में, जंगल, घर के आसपास आसानी से मिल जाएगा। इसे कई नामों से जाना जाता है, जैसे chirchita, लटजीरा, चिरचिरा आदि कई नामों से जाना जाता है। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपके गांव में, आपके शहर में किस नाम से यह जाना जाता है। लेकिन लोग इसे ना जानते हुए बेकार समझते हैं और इसे घर के आसपास भी अगर रहता है तो इसे उखाड़ कर फेंक देते हैं। लेकिन यह पौधा बड़े कमाल का होता है जो हर बीमारी में काम आता है, जैसे कि दांत दर्द, पेट के रोग, मूत्र रोग, चर्म रोग, घाव को भरने में, खांसी, बुखार, बवासीर, लिकोरिया आदि में बहुत गुणकारी है यह पौधा। इसके पौधे हरे गुलाबी होते हैं। इसके बीज चावल के समान होते हैं, छोटे-छोटे। यह दो प्रकार का होता है, सफ़ेद अपामार्ग और लाल अपामार्ग। पत्तों के बीच में, डंठलों के बीच में से कांटे युक्त बीज इसमें लगे रहते हैं। यह बहुत ही फायदेमंद है। जैसे कि दांत दर्द, दांत रोग की समस्या से अगर आप परेशान हैं तो इसकी जड़ की अगर दातून करने से दांत हिलना, मसूड़ों में दर्द, बदबू आना आदि जितनी भी समस्याएं हैं उन सब में आपको फ़ायदा होगा। इसके अलावा इसके जो पत्ते हैं उसका हम रस निकाल कर काटन रुई में अगर लगाकर अगर जहाँ दांतों में दर्द हो रहा है उस जगह पर अगर रख देते हैं तो जो दांतों में दर्द है वह धीरे धीरे यह ठीक हो जाएगा। इसके अलावा जैसे कि चर्म रोग, स्किन की समस्या से आप परेशान हैं, इसके पत्तों को हम पीस कर चर्म रोग वाली जगह पर तथा जहाँ फोड़े फुंसी हो गए हैं उस जगह पर अगर लगाते हैं तो वो सब धीरे धीरे क्या कर देगा, पूरी तरह से ठीक कर देगा। इसके अलावा अगर मुंह में छाले निकल आए हैं उससे आप परेशान हैं, आपसे खाया नहीं जा रहा है, आप बोल नहीं पा रहे हैं, इसके जो पत्ते हैं उसका हम काढ़ा बनाकर अगर उससे कुल्ला करते हैं तो जो मुंह के छाले हैं वह पूर्ण रूप से ठीक हो जाएंगे। अगर किसी को भूख बहुत लगती है, जिसे भस्मा रोग कहते हैं, और उससे आपके घर में या आप उससे परेशान हैं, इसके हम बीजों को हम क्या करेंगे, इसके जो अपामार्ग के बीज हैं उसको हम पाउडर बनाकर इसके बराबर मात्रा में हम क्या करेंगे, मिश्री ले लेंगे और दोनों को रोज़ सुबह शाम तीन से पाँच ग्राम अगर लेते हैं तो जो अधिक भूख रही है, जिसे भस्मा रोग कहते हैं, उसमें आपको फ़ायदा होगा। इसके अलावा अगर पेट दर्द से परेशान है, इसके जड़ का पाउडर बनाकर इसमें दो तीन ग्राम अगर इसमें शहद मिलाकर लेते हैं तो इससे जो पेट में दर्द हो रहा है, पेट में जलन है, उसमें भी आपको फ़ायदा होगा। अगर घाव हो गया शरीर में और वह ठीक नहीं होता, इसके पत्तों का हम रस निकाल कर घाव वाली जगह पर अगर लगाते हैं तो जो घाव है वह जल्दी भर जाएगा। इसके अलावा हैजा में भी यह बहुत कारगर है। अपामार्ग की जड़ का पाउडर बनाकर दिन में दो से तीन बार पानी के साथ लेने से हैजा रोग जो हो गया है उसमें भी आपको फ़ायदा होगा। बवासीर में भी इसका बहुत ही कारगर प्रयोग है। इसके जो बीज हैं उसका हम पाउडर बनाकर इसमें बराबर मात्रा में मिश्री मिलाकर रोज़ सुबह शाम दो से पाँच ग्राम अगर लेते हैं तो बवासीर में आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसके अलावा अगर पथरी है, स्टोन है अगर शरीर में, उससे आप परेशान हैं तो इस अपामार्ग की जो ताज़ा जड़ है, इसकी जो आप प्लांट देख रहे हैं, इसकी ताज़ा जड़ को हम पानी के साथ क्या करेंगे, थोड़ा लेके उसको हम पीस लेंगे। ऐसे अगर 15 से 20 मिलीग्राम की मात्रा में अगर आप लेते हैं तो पथरी जो होती है गल कर बाहर आ जाती है और और दर्द में ही आपको फ़ायदा होगा। इसके अलावा महिलाओं में एक आम समस्या है जिससे हर कोई परेशान होते हैं, मासिक धर्म लिकोरिया। इसमें भी इसका बहुत ही कारगर उपाय है। इसका हम पंचांग बना के इसकी पूरे प्लांट को हम पंचांग का क्या करेंगे, रस में अगर मिश्री मिलाकर बराबर मात्रा में अगर लेते हैं तो इस मासिक धर्म विकार में जितनी भी समस्याएं हैं, लिकोरिया है, खून आ रहा है, उन सब में बहुत फायदेमंद होता है। इसके अलावा इसका एक बहुत ही कारगर और बहुत ही अनसूझा प्रयोग है जो शायद कोई जानता होगा। यह इसका एक बहुत ही बेनिफिट, बहुत लाभदायक गुण है इसका, इसे ज़रूर प्रयोग कीजिए। जैसे कि किसी को अगर प्रसव हो रहा है और बच्चा जल्दी नहीं हो रहा है, जो कोई माँ माँ बनने वाली है उसका डिलीवरी जल्दी नहीं हो पा रही है, इससे आप परेशान हैं, आप घर में हैं, तो इसके लिए हम इसकी जो होती है, अगर प्रसव जल्दी न हो पा रहा हो तो इस अपामार्ग की जो जड़ है को हम क्या करेंगे, इसकी जड़ कैसे हम काट के ले लेंगे, एक धागे से बांध देंगे उसकी कमर में, कमर में यहाँ नीचे, और दर्द से ये क्या करेंगे, जब दर्द होने से पहले ही बांधेंगे। और उसके बाद इसमें हम क्या करेंगे कि बांध देंगे कमर में, और जब प्रसव हो जाए उसके तुरंत बाद इसको हम धागे को, इसको जड़ को हटा देंगे। लही तो क्या होगा, इसका नुकसान होगा और ये शरीर से जितनी भी है ये आपकी आंत भी निकाल सकता है। इसलिए जो प्रसव तुरंत हो जाए इसके तुरंत हम हटा देंगे। ये बहुत इसका कारगर और बहुत ही प्रयोग है अगर प्रसव जिसका जल्दी नहीं हो रहा है तो ये इसका एक कमाल का औषधि प्रयोग है। इसके अलावा जैसे कि कीड़े, जैसे जहरीले कीड़े ने आपको काट लिया, जैसे बिच्छू हो गया है, ततैया हो गई, किसी ने भी का काट लिया है, तो इसके पत्तों को हम पीस कर अगर उस जगह पर अगर लगाते हैं तो जो दर्द है वो जहरीला जो दर्द है आपके शरीर में वह क्या कर देगा, बहुत जल्दी ख़त्म कर देगा। तो इसका एक बहुत ही कारगर और बहुत ही उपयोगी औषधि प्रयोग है इस अपामार्ग का। तो इसके ज़रूर प्रयोग कीजिए और इसका आप अपने जीवन में प्रयोग कीजिए और इसके लाभ उठाइए। अगर वीडियो पसंद आए तो भाई हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक और ही उपयोगी औषधि प्लांट के रूप में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।